हे गाईस तो यहाँ पर अगर आप लोग यूज करते हो Samsung A31 का डिवाइस एन आप लोग वेट करो कि याँ हमारी डिवाइस के अंदर finally new software update जो है वो कपतलग देखने के लिए कि क्योंकि last update जो रिलीस किया गया था वो Samsung A31 के लिए है उसमें हम Android 12 with 4.1 की update देखने के लिए मिली थी यानि कि Measure OS and Measure UI के अपडेट रिलीस की गई थी है यहाँ पर उसके बाद Samsung A31 के अंदर कोई सा भी new software update देखने के लिए नहीं मिली है तो finally हमारे device के लिए new software update जो कपतलग रिलीस की जा सकती है क्या कुछ improvements और features के साथ अपडेट हमें देखने के मिलने वाली है आज किस नीव वीडियो में मैं आप से डीटेल में बात करने वाला हूं description में आप लोगों को telegram channel की link देखने के लिए मिल जाएगी तो आप लोग वहाँ पी जोईन कर सकते हो तो चली वीडियो को start करते हैं तो guys Samsung A31 के लिए last update जो रिलीस किया गया था वो guys हमें mid-mai 2022 के अंदर update देखने के लिए मिल जाती थी 1 April 2022 का security patch include किया गया था यानि कि यार Samsung A31 के लिए यहाँ पे 2021 में एक ही new update देखने के लिए जो की major UI और major OS की update रिलीस की गई थी otherwise यहाँ पे Samsung A31 को security update list में रखा गया है वो guys quarterly update list में रखा गया है यानि कि इस सान में 3-4 new software update जो वो basically देखने के लिए मिलती है हर 3-4 महिने पे एक new software update रिलीस किया जाता है तो basically last update जो देखने के लिए थी वो guys माई के मन्त में update देखने के लिए मिली थी बात करी new software update के बारे में तो guys साप लोगों को इसी अगस्त मन्त में new software update जो देखने के लिए मिल सकती है क्योंकि यहाँ पे 2-3 महिनों से कोई साभी new software update samsung 831 के लिए रिलीस नहीं किया गया हाला कि यहाँ पे लास्ट अप्डेट हमें major OS और major UI की update देखने के लिए मिली थी तो guys उसके बाद यहाँ पे update जो देखने के लिए मिलेगी वो guys box fix वाली update देखने के लिए मिलने वाली है तो obviously आप लोगों को यहाँ पे इसी अगस्त क अप्डेट देखने के लिए मिल सकती जिसमें आप लोगों को security path जो है वो improve देखने के लिए मिल जाएगी और guys आप लोगों के device के अंदर जो major update देखने के लिए मिली थी उसमें कुछ problem face करनी पर रही थी वो सभी bugs आप लोगों को इस update के अंदर fix देखने के लिए मिलने व वीडियो में बस अतना है मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिए बंदे मात्रा